हे एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से बिहार बोर्ड के number one channel Bihar board study पे। जी दोस्तों, यानी आज की क्लास में हम लोग कवर करेंगे इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2022 यानी एनुअल एग्जाम के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट को। आपको बता दिए I A, I com and I C यानी तीनों स्ट्रीम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये प्रैक्टिस कई अनुभवी शिक्षकों द्वारा मिलकर के बनाया गया है। इसमें हंड्रेड परसेंट यानी हंड्रेड क्वेश्चन जो आपका यानी गैस क्वेश्चन है, जो गैस क्वेश्चन को इसमें कलेक्ट किया गया है और इसमें आपको देखना है कि आप यानी कितना क्वेश्चन को जो है अपने से यानी सॉल्व कर पाते हैं। इस हंड्रेड में अगर हंड्रेड अगर आप सॉल्व कर लेते हैं तो समझ जाइए कि आप यानी बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन को जो यानी सॉल्व कर लिए, आप वहां भी इसको हंड्रेड में हंड्रेड यानी ये गैस क्वेश्चन को आप यानी सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंजिंग क्लास रहेगा और आप ये कितने सारे क्वेश्चन का आंसर आप दे पाते हैं कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर बताइएगा, क्योंकि इसमें सभी एनसीईआरटी क्वेश्चन को ही कलेक्ट किया गया है जो आपके बिहार बोर्ड के नए पैटर्न पर आधारित ये तैयार किया गया है ये प्रैक्टिस सेट। तो चलिएगा शुरू करते हैं, जैसे कि आपके स्क्रीन पे आ गया। पहले उससे पहले आप लोग से मेरा एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ में अपने दोस्तों में एक बार जम करके शेयर कर देंगे। तो पहला क्वेश्चन पहले आप देख लीजिएगा प्रश्न संख्या एक से लेकर एक सौ तक का आपका प्रश्न रहेगा, जिसमें से आपको सौ प्रश्न में से आपको यानी पचास प्रश्न का ओ एम आर सीट पर आपको यानी चिन्हित करना होता है, आपको जैसे पता होगा। चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर जैसे आप लोग देख पा रहे हैं, पहला क्वेश्चन क्या कहलाता है कि आलसी मतलब सी दास यानी ने अपने युग के किन दो साहित्य भाषाओं को यानी अपनाया था, यानी तुलसीदास के बारे में आपको बताना है, यहाँ थोड़ा सा मिस किया है। तुलसीदास ने अपने युग के किन दो साहित्य भाषाओं को अपनाया था? उर्दू और फारसी, संस्कृत और हिंदी, अवधि और ब्रज, आपका अपभ्रंश और प्राकृत। तो बताइए इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। तुलसीदास के बारे में आपको पता होना चाहिए, एक का आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे, यानी अवधि और ब्रज भाषा, ये तुलसीदास का है। थोड़ा सा यहाँ आपका यहाँ जो है ये, ये हो गया, मिस हो गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे। दूसरा नंबर सवाल, झूठन शीर्षक यानी आत्मकथा के लेखक कौन है? झूठन शीर्षक आत्मकथा के लेखक कौन है? दो नंबर सवाल का आंसर बताना है। बिल्कुल आप लोगों का आंसर एब्सोल्युटली यानी करेक्ट होना चाहिए। इसका आंसर आपका ओम प्रकाश वाल्मीकि यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, मलियज का मूल नाम बताइए। पहला आपका निर्मल कुमार श्रीवास्तव, भरत जी श्रीवास्तव, राजीव कमल श्रीवास्तव या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए तीन नंबर सवाल का आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आप लोगों का आंसर करेक्ट होगा, यानी भरत जी श्रीवास्तव, यानी ऑप्शन आपका भी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, किस पार्ट में आया है क्या आदमी यथार्थ को जीतता ही नहीं, यथार्थ को रास्ता भी है। अर्धनारीश्वर, हंसते हुए मेरा अकेलापन, शिक्षा या आपका सिपाही की माँ। तो बताइए फोर नंबर सवाल का आंसर क्या होगा और इसका आंसर आपका एब्सोल्युटली यानी करेक्ट होना चाहिए। जल्दी बताएंगे आप लोग, बहुत बढ़िया, बिल्कुल आप लोगों का आंसर करेक्ट होगा, यानी हंसते हुए मेरा अकेलापन, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएंगे। तिरछी शीर्षक कहानी के कहानीकार का नाम बताइए। पांच नंबर सवाल का आंसर आपका क्या होगा? बिल्कुल राइट आंसर आपका Uday Prakash will be the right answer हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, छठा नंबर सवाल जैसे देख पा रहे हैं, किस पार्ट में आया कि अगर तिरछी को देखे तो उसे कभी आंख मत मिलाओ, आंख मिलते हुए आदमी के गंध पहचान लेता है और फिर वो पीछे लग जाते हैं, फिर आदमी चाहे पूरे पृथ्वी का चक्कर लगा ले, तिरछी पीछे पीछे आता है। ये किस पार्ट से, ये किसका है आपको बताना है, ठीक है, ये किस पार्ट से आया है। तो छः नंबर सवाल का जो आंसर होगा आपका बिल्कुल तिरछी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, जैव कृष्णमूर्ति क्या थे, यानी जैव कृष्णमूर्ति जो थे यानी क्या थे, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपको पता होगा, यानी सात नंबर सवाल का आंसर आपका विश्व शिक्षक यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। किस खंड के प्रस्ताव में कहा गया है कि भिगो दूंगी अगजग के छोड़, तो बताइए इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। आठ का आंसर आपका बिल्कुल काव्य खंड यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। करबक शीर्षक कविता किसने लिखी थी, यानी करबक शीर्षक कविता जो किसने लिखी थी, मलिक मोहम्मद जायसी, तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास। तो बताइए इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। नौ नंबर सवाल का आंसर बताना है और बिल्कुल इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे। नौ का आंसर आपका मलिक मोहम्मद जायसी यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। किसने लिखा है कि भोजन कड़ी नंद यानी अचमन ली नहीं मांगत सूर झुटनिया, तो इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। दस का आंसर आपका बिल्कुल सूरदास यानी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, सूरदास के दीक्षा गुरु कौन थे, यानी सूरदास के जो दीक्षा गुरु थे वो कौन थे, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपका महाप्रभु वल्लभाचार्य यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। नवादास किसके शिष्य थे, यानी नवादास जो है ये किसके शिष्य थे, बारह नंबर सवाल का आंसर आपको बताना है और इसका आंसर आपका अगरदास के यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। तुलसीदास के माता पिता का क्या नाम था, तुलसीदास के माता पिता का नाम क्या था, तेरह नंबर सवाल का आंसर आपका हुलसी एवं आत्मा दुबे यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। नवादास के दीक्षा गुरु कौन थे, यानी नवादास के जो दीक्षा गुरु थे वो कौन थे, चौदह नंबर सवाल का आंसर बताना है। स्वामी रामानंदाचार्य, स्वामी रामानंद या आपका स्वामी अग्रदास या स्वामी तुलसीदास, तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यानी स्वामी अग्रदास यानी राइट आंसर हो जाएंगे। भूषण के पिता क्या नाम था, मतलब भूषण के पिता का क्या नाम था, मधुकर त्रिपाठी, श्याम तिवारी, आपका गणितक जा या आपका आ, मतलब रलाकार त्रिपाठी। तो बताइए इसका रत्नाकर त्रिपाठी इसका आंसर होगा क्या होगा। भूषण के पिता का नाम क्या था, बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा रत्नाकर त्रिपाठी यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार है। सोलह नंबर सवाल का आंसर आपको बिल्कुल पता ही होगा यानी आधुनिक काल के यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान कहाँ था, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना होना चाहिए आपको, यानी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश यानी बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उसने कहा था किस वर्ष की रचना है, तो उसने कहा था जो है किस वर्ष की रचना है, इसका आंसर आपको पता ही होगा यानी 1915 की यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी का जन्म कहाँ हुआ था, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है, तो इसका आंसर जो होगा आपका जयपुर राजस्थान यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, जयप्रकाश नारायण के बचपन का नाम क्या था, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। बीस नंबर सवाल का आंसर आपको बाउल यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे ट्वेंटी वन नंबर सवाल, संपूर्ण क्रांति वाला पाठ भाषण के रूप में गांधी मैदान में जेपी ने कब दिया था? इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। इक्कीस नंबर सवाल का आंसर आपका पाँच जून यानी उन्नीस सौ चौहत्तर को, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। दिनकर जी की पत्नी का क्या नाम था? इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। बाईस का आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी श्यामवती देवी, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था? इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। तेईस नंबर सवाल का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी सिमरिया बेगूसराय बिहार, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएंगे। रोज कहानी के नायिका कौन है? यानी रोज कहानी के जो है यानी पात्र आपको समझ में आ गया होगा, यानी मालती था, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। रोज शीर्षक कहानी का पूर्व नाम क्या था? यानी रोज शीर्षक कहानी का यानी पूरा नाम क्या था? इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी मैं गैंग्रीन, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भगत सिंह का पैतृक गांव कहाँ था? यानी भगत सिंह का जो पैतृक गांव था वो कहाँ पे था? ट्वेंटी सिक्स का आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी खटक यानी पंजाब, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। सिपाही के माँ में एकांकी का कथा वस्तु है, यानी सिपाही की माँ में एकांकी का कथा वस्तु है। ट्वेंटी सेवन का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी निम्न मध्यम वर्ग की, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। जगदीश चंद्र माथुर का जन्म यानी कहाँ हुआ था? जगदीश चंद्र माथुर का जन्म कहाँ हुआ था? ट्वेंटी एट का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी शाहजहाँपुर यानी उत्तर प्रदेश, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। सिपाही की माँ एकांकी के एकांकीकार का नाम बताइए। ट्वेंटी नाइन नंबर सवाल का आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए, यानी मोहन राकेश, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस पात्र का कथन है कि भैया मेरे लिए जो कड़े लाएंगे वो ताड़ों और बंतों के कड़ों से भी अच्छे होंगे? तो इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। तीस नंबर सवाल का आंसर आपका मुन्नी will be the right answer हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कावित्व शीर्षक है यानी पाठ के रचयिता कौन है? यानी कावित्व शीर्षक पाठ के जो रचयिता है वो कौन है? इकतीस का आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी भूषण राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता के कवि का नाम लिखिए। तो इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। थर्टी टू नंबर सवाल का आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी जयशंकर प्रसाद, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता किस पुस्तक से ली गई है? थर्टी थ्री का आंसर बताइए। बिल्कुल सही और सटीक आंसर होना चाहिए कामायनी, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, काव्यत्री यानी सुवृद्धा कुमारी चौहान का जन्म कहाँ हुआ था? यानी काव्यत्री सुवृद्धा कुमारी चौहान का जन्म जो हुआ था यानी कहाँ पे हुआ था? चौंतीस का आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी निहालपुर इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। कवियों का कवि किसे कहा जाता है? यानी कवियों का कवि किसे कहा जाता है? थर्टी फाइव का आंसर बिल्कुल आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे, शमशेर बहादुर सिंह, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। कवि गजानन महादेव मुक्तबोध का जन्म कहाँ हुआ था? यानी कवि गजानन महादेव मुक्तबोध का जन्म कहाँ हुआ था? थर्टी सिक्स का आंसर आपका श्योपुर यानी ग्वालियर यानी उत्तर प्रदेश, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, मध्य प्रदेश के किस कविता संग्रह पर यानी रघुवीर शाह को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है और बिल्कुल आप लोगों का आंसर करेक्ट ही होगा, यानी थर्टी सेवन का आंसर आपका जो हो जाएगा यानी लोग भूल गए, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। आपको बता दिए बहुत ही मोस्ट Vvi Questions था। ठीक है, एक बार आप लोग जो भी बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और साथ में अपने दोस्तों में एक बार जम करके शेयर कर देंगे। प्यारे नन्हे बेटे को शीर्षक कविता के कवि का नाम बताइए। इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन पता ही होगा आपको, इसका आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही और सटीक आंसर होना चाहिए, इसका आंसर आपका बिल्कुल क्या हो जाएंगे चलिए बताइए आप लोग। ठीक है, एक बार क्वेश्चन को फिर से देख लीजिएगा। थर्टी एट नंबर सवाल है ये, थर्टी एट नंबर सवाल, बिल्कुल इसका आंसर आपका विनोद कुमार शुक्ल यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। कवि विनोद कुमार शुक्ल का निवास स्थान कहाँ था? कवि यानी कवि विनोद कुमार शुक्ल का निवास स्थान कहाँ था, इसका आंसर आप बताइए। थर्टी नाइन का आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे, रायपुर यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएंगे। छत्तीसगढ़ इतने पास अपने शीर्षक संकलन यानी किस कवि के द्वारा लिखा गया है? इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। फोर्टी नंबर सवाल का आंसर आपका शमशेर बहादुर सिंह यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है डियर स्टूडेंट, ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही मोस्ट वीवीआई है। आपको बता दिए ये आपके लिए हम इतना स्ट्रगल कर रहे हैं तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको भी जम करके अपने दोस्तों में शेयर करना चाहिए। किस कवि ने लिखा है कि खेत रहने वालों की सूची यानी अप्रकाशित है? गजानन महादेव मुक्तबोध का या अशोक वाजपेयी, या आप देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन या नागार्जुन या आपका निराला। तो बताइए इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। फोर्टी वन का आंसर बताइए आप लोग, बिल्कुल सही और सटीक आंसर होना चाहिए यानी अशोक वाजपेयी यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कवि ज्ञानंद पति का निवास कहाँ था? यानी कवि ज्ञानंद पति का निवास आपको बताना है। फोर्टी टू नंबर सवाल का आंसर बताना है। बिल्कुल सही और सटीक आंसर होना चाहिए आपका वाराणसी यानी उत्तर प्रदेश यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फोर्टी थ्री आपका वाराणसी थ्री किस पार्ट में आया है कि आवाज़ भी नहीं आती है, यानी आवाज़ भी नहीं आती है यह तक यहाँ तक ना आवाज़ की मतलब रो, रोशनी की आवाज़, तो अधिनायक का होगा, हरजीत होगा, गांव का घर या आपका जन जन का चेहरा एक। तो बताइए फोर्टी थ्री का आंसर क्या हो जाएंगे। बिल्कुल सटीक आंसर आपका गांव का घर यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, कलर की मौत शीर्षक कहानी के रचयिता का नाम बताइए, यानी कलर की ची मौत की यानी जो शीर्षक कहानी का रचयिता है उसका नाम बताना है। फोर्टी फोर का आंसर आपका बिल्कुल आतोचन शेखव यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। गाइडो यानी गाइडी मोपासा का जीवन काल बताइए, तो बताइए फोर्टी फाइव का आंसर क्या हो जाएंगे, जल्दी बताइए। तो इसका आंसर आपका अठारह सौ पचास यानी अठारह सौ तिरानबे यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ बताइए, घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ बताइए। फोर्टी सिक्स का आंसर आपको बताना है। इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपका हार मानना यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट सवाल, सवाल देखिएगा, समाज शब्द का विशेषण है, यानी समाज शब्द का जो विशेषण होगा तो क्या होगा, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। सामाजिक, समाजी आपका, समाजू आपका, समाजक। तो बताइए इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, समाज शब्द का विशेषण बताइए। फोर्टी सेवन का आपका बिल्कुल सटीक आंसर आपका आना चाहिए, इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी सामाजिक हो जाएंगे समाज शब्द का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आसमान टूटना मुहावरे का अर्थ बताइए। जो आ, मतलब आसमान टूटना मुहावरे का जो अर्थ होगा क्या होगा, 48 का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी आंसर आपका अचानक मुसीबत आना, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। छठी का दूध याद आना, यानी ऑप्शन आप बताइएगा, छठी का दूध याद आना यानी इसका आंसर बताइए। तो बिल्कुल इसका आंसर आपका अत्यधिक कठिन होना, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। कलाई खुलना का अर्थ क्या होता है, यानी कलाई खुलना का अर्थ बताइए, पचास नंबर सवाल का आंसर बताएंगे। बिल्कुल करेक्ट आंसर भे, भेद प्रकट होना, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। हाथी का पर्यायवाची है, यानी हाथी का पर्यायवाची आपको पता होगा, यानी गज होता है, हस्ती होता है, मतंग होता है, गजानन होता है, तो ये सारा होता है, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, छात्रों के रहने का स्थान क्या कहलाता है, यानी छात्रों के रहने का स्थान क्या कहलाता है, तो आपको पता होगा यानी छात्रों के रहने का स्थान को यानी छात्रावास कहलाता है, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आंखों के सामने के लिए एक शब्द क्या होगा, यानी आंखों के सामने के लिए एक शब्द आपको बताना है और इसका आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी प्रत्यक्ष, यानी राइट आंसर हो जाएंगे, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, स्वीकार करने योग्य, यानी स्वीकार करने योग्य क्या हो जाएगा आपका, जल्दी बताएंगे फटाफट आप लोग बताइएगा, तो इसका आपका वेरडी यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं, यानी जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं, इसका आंसर बताइए। तो बिल्कुल इसका आंसर आपका जिज्ञासु, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। जिसके दर्शन प्रिय माने जाए, यानी जिसके दर्शन प्रिय माने जाए, इसका आंसर आपका क्या होगा, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपका प्रिय दर्शन, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। लंबोदर कौन सा समास है, लंबोदर जो है आपका यानी कौन सा समास है, जल्दी बताइए, 57 का आंसर बताना और इसका आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी बहुव्रीहि will be the right answer हो जाएंगे। हाथ पैर कौन सा समास है, आपको पता है जिसमें जोड़ या मेल होता है वो होता है आपका यानी द्वंद्व समास, यानी आपको पता होगा, यानी आंसर आपका हो जाएगा ए राइट आंसर हो जाएंगे हाथ पैर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजकुमार में कौन सा समास है, राजकुमार में कौन सा समास है, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा, यानी बी राइट आंसर हो जाएंगे तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, गगनचुंबी कौन सा समास है, जो गगनचुंबी है ये कौन सा समास है, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। इसका आंसर आपका यानी तत्पुरुष समास, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। आलसी का विलोम है, यानी आलसी का विलोम बताना है, इकसठ नंबर सवाल का आंसर बताइए। चलिए इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन जो होगा आपका यानी आलसी का उल्टा ना समझ होता है, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। ज्ञात का विलोम क्या होता है, सिक्सटी टू नंबर सवाल का आंसर बताना है और ज्ञात का जो होता है आपको पता होगा यानी अज्ञात होगा, यानी क्या होगा अज्ञात, अज्ञात यानी अज्ञात होता है। ठीक है, ज्ञात का क्या होता है अज्ञात होता है, लेकिन ऑप्शन आपका दिया हुआ नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, अनुराग का विलोम बताइए, यानी अनुराग का उल्टा, अनुराग का जो उल्टा होगा यानी क्या होगा, सिक्सटी थ्री का आंसर आपको पता ही होगा, यानी अनुराग का विराग होता है, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। करुण का विलोम होता है, यानी करुण का विलोम बताना है, सिक्सटी फोर का आंसर बताइए। इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा यानी निष्ठुर, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। प्राचीन का विलोम है, यानी प्राचीन का उल्टा बताना है आपको, बताइए जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो प्राचीन का और वारचीन, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। गंग गणतंत्र का विलोम क्या हो जाएगा, राजतंत्र, परतंत्र है आपका, स्वतंत्र है, इनमें से कोई नहीं। तो सिक्सटी सिक्स का आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी राजतंत्र राइट आंसर हो जाएंगे, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द है, पृथ्वी का आपको पर्यायवाची शब्द चूज करना है और इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है। पहला आपका भूमि दिया हुआ, मिट्टी दिया हुआ, पाताल या इनमें से सभी, इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना पृथ्वी का जो होता है आपका यानी भूमि होता है, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आकाश का पर्यायवाची यानी आकाश का पर्यायवाची बताना, नभ होगा, गगन होगा, अंबर होगा या आपका उपयुक्त सभी। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। सिक्सटी एट नंबर सवाल का आंसर बताइए। इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यानी ऑप्शन डी उपयुक्त सभी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कौन जल का पर्यायवाची है? कौन जल का पर्यायवाची है? नीर है, तो है, वड़ी है आपका उपयुक्त सभी। तो आपको पता होगा यानी जल का पर्यायवाची यानी उपयुक्त सभी यानी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, रक्षाबंधन कौन सा समास है? सत्तर नंबर सवाल का आंसर बताइए। इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल आपका व्यक्तिवाचक यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। त्रिभुवन शब्द जो है कौन सा समास है? इकहत्तर नंबर सवाल का आंसर बताना है। तो इसका आंसर आपका द्विगु समास will be the right answer हो जाएंगे, यानी त्रिभुवन जो है आपका यानी द्विगु समास यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चिड़ी मार कौन सा समास है? चिड़ी मार को आपको समास चूज करना है। सेवेंटी टू का आंसर आपका क्या हो जाएगा? चिड़ी मार आपका तत्पुरुष समास है यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, विमान शब्द की प्रकृति बताइए। तो वेमान जो है आपका विदेशत है या तत्सम है आपका तद्भव या देशज है। तो सेवेंटी थ्री का आंसर आपका बिल्कुल पता होगा यानी विदेशज यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विशेषण के कितने भेद होते हैं? विशेषण के कितने भेद होते हैं? इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है और इसका आंसर आपका डेफिनेटली यानी करेक्ट होना चाहिए। जल्दी बताइए आंसर क्या हो जाएंगे। बिल्कुल इसका आंसर आपका चार will be the right answer हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भाषण के भाषण के लिए यानी उपयुक्त विशेषण क्या होगा? जल्दी बताइए। सेवेंटी फाइव का आंसर बताएंगे। बिल्कुल आपका आंसर यानी और जो यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। कक्षा में छात्रों की कमी नहीं है, यानी कक्षा में छात्रों की कमी नहीं। सेवेंटी सिक्स का आंसर बताइए। इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपका यानी आलसी यानी कक्षा में यानी छात्रों की कमी नहीं, कौन सा छात्र का यानी आलसी छात्र का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ग्राम शब्द का विशेषण क्या हो जाएगा? तो आपको पता होगा विशेषण यानी ग्राम शब्द का जो विशेषण होगा यानी ग्रामीण हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, देह जो आपका यानी कौन लिंग है? देह के बारे में आपको बताना, देह जो आपका यानी है ये कौन सा लिंग है इसके बारे में आपको पता होगा, यानी मेरा देह अच्छा है यानी स्त्रीलिंग हो यानी अच्छी है, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। आय कौन लिंग है? तो आय के बारे में बताना है, आय जो आपका यानी कौन सा लिंग है, पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभयलिंग है, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए आय का जो होगा आपका यानी कौन सा लिंग होगा, जल्दी बताएंगे आप लोग। ठीक है, सेवेंटी नाइन का आंसर आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे, स्त्रीलिंग यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएंगे। खटिया कौन लिंग है? तो बताइए खटिया जो आपका यानी कौन सा लिंग हो जाएगा, इसका आंसर बताइए। तो खटिया जो आपका होगा यानी स्त्रीलिंग होगा, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निष्कासन में उपसर्ग उपसर्ग बताइए। तो निष्कासन का उपसर्ग आपको बताना है। इक्यासी नंबर सवाल का आंसर बताइए। बिल्कुल आप लोगों का आंसर करेक्ट होना चाहिए। इसका आंसर आपका निष्जोर कासन यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। अपमान सब अपमान का उपसर्ग बताइए। तो अपमान का जो उपसर्ग होता है यानी शब्द के शुरू में होता है, तो अपमान का आपका हो जाएगा यानी सम्मान, अपमान का क्या हो जाएगा? अपमान का आपका क्या हो जाएगा उपसर्ग बताइए। तो सॉरी यहाँ आपको यहाँ विलोम नहीं, यहाँ अपमान का पूछा गया है। तो उपसर्ग जो होता है शुरू में होता है उपजोर मान, यानी अपजोर मान, अपजोर मान, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यानी अप हो जाएंगे, बिल्कुल आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। अभियोजन शब्द में कौन सा उपसर्ग होगा? तो बताइए 83 नंबर सवाल का आंसर क्या हो जाएगा? यानी अभियोजन शब्द में जो होगा आपका यानी अभी हो जाएंगे, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, प्रकाशित में कौन सा प्रत्यय है? तो लास्ट में आपको देखना है कि इसका उच्चारण जो आता है यानी कौन सा आता है, ये चीज़ देखिए 84 का प्रकाशित, तो आपका इत आ रहा लास्ट में, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। 84 सॉरी प्रकाश इत, ये दीर्घी वाला नहीं होगा आपका, ये जो होगा ये सिंपल वाला होगा, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। विभागीय शब्द में प्रत्यय बताइए, तो विभागीय शब्द में जो आपको यानी प्रत्यय बताना है, शब्द के लास्ट में जो उच्चारण निकलता है उसी को यानी हम लोग क्या बोलते हैं, यानी प्रत्यय। तो विभागीय ई यानी ई आ रहा लास्ट में, तो इसका आंसर आपको इससे पता चल ही गया है कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, जुर्माना में प्रत्यय बताइए, तो जुर्माना में आपको प्रत्यय बताना है, तो आपको पता होगा यानी जुर्माना आना, यानी आना लास्ट में आ रहा है, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। मधुरिमा में प्रत्यय बताइए, तो मधुरिमा में आपको प्रत्यय बताना है, 87 का आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, तो ये मधुरिमा यानी मधु मधुरिमा यानी ईमा लास्ट में आ रहा है, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, त्रिलोक शब्द है यानी कौन सा शब्द है? त्रिलोक शब्द यानी कौन सा समास है? 88 का आंसर आप लोगों को पता होगा, यानी इसका आंसर आपका द्विगु will be the right answer हो जाएंगे। जो स्त्री अभिनय करती हो के लिए एक शब्द क्या होगा? तो जो स्त्री अभिनय करती हो के लिए जो एक शब्द होगा बिल्कुल आपको पता होगा, यानी अभिनेत्री, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। कुर्सी शब्द जो है संज्ञा क्या है? कुर्सी शब्द संज्ञा के बारे में बताना है। पहला आपका यानी व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक या समूहवाचक। तो बताइए नब्बे नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आप लोगों का आंसर करेक्ट होना चाहिए। नब्बे नंबर सवाल का आंसर जो होगा आपका यानी जातिवाचक, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। दहेज का लिंग निर्णय करें, दहेज का लिंग निर्णय करना है। इक्यानवे नंबर सवाल का आंसर क्या हो जाएंगे? बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका पुल्लिंग will be the right answer हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, छात्रावास का लिंग निर्णय करें, इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना है और इसका आंसर आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए, उभयलिंग, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, इनमें से कोई नहीं। तो बिरानवे नंबर सवाल का जो आंसर होगा बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी आंसर जो होगा यानी pulling will be the right answer हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बाल का लिंग निर्णय करें, तो बाल का आपको पता ही होगा यानी स्त्रीलिंग होता है, बाल लंबी, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। सदाचार का संधि विच्छेद बताइए, सदाचार का जो संधि विच्छेद होगा वो क्या होगा? इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन पता ही होगा, तो बिल्कुल सदाचार सद जोड़ आचार, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, यानी डी होगा, यानी आपका सदाचार आचार। तो बताएंगे सदाचोर आचार, तो बताइए इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन बताना। चौरानबे नंबर सवाल का आंसर क्या हो जाएगा? विद्यालय का संधि विच्छेद बताइए, नाइन्टी फाइव का आंसर आपको डेफिनेटली पता ही होगा, यानी विदा जोड़ आल, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। उद्घाटन का संधि विच्छेद बताइए, नाइन्टी सिक्स नंबर सवाल का आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो उद्घाटन का जो होगा आपका नहीं उत जोड़ घाटन, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, अन्वेषण का संधि विच्छेद बताइए, यानी अन्वेषण का जो संधि विच्छेद होगा वो क्या होगा जल्दी बताइए। इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपका अनुजोड़ एसन, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे।
जगदम्बा कौन सा संधि है? जगदम्बा जो आपका यानी जग जोर अम्बा है या जगत जोर अम्बा या जगत जोर अम्बा या जगत जोर अम्ब, तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। 98 नंबर सवाल का आंसर आपका बिल्कुल जगत जोर अम्बा यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। बेईमान शब्द में आपको उपसर्ग चूज करना है, ठीक है। तो उपसर्ग यानी शुरू में होता है तो इसका आपका हो जाएगा यानी बेजोर ईमान, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सुकर्म में उपसर्ग बताइए। हंड्रेड नंबर सवाल का आंसर बताइए और इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपको पता होगा, यानी सुकर्म जो शब्द जो है आपका यानी बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी सु will be the right answer हो जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट I hope, उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आए, तो पसंद आई तो क्लिक करके जम करके अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके लिए हम इतना स्ट्रगल करते हो, मेरे लिए इतना आप जरूर कर सकते हैं। प्लीज़ जितने सारे बच्चे आप लोग जम करके अपने अपने ग्रुप वगैरह में सब जगह शेयर कर दीजिए, बिल्कुल फैला दीजिए इस क्वेश्चन को, क्योंकि ये प्रैक्टिस सेट सभी के लिए यानी अवेलेबल है जो फाइनल एग्जाम यानी 2022 में एनुअल एग्जाम देने वाले हैं। तो चलिए गाइस यहीं तक आज के क्लास को एंड करेंगे। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अगर आपका माइंड में सब्जेक्टिव को लेकर के बहुत ज़्यादा ही टेंशन आप ले रहे हैं, अगर आपका तैयारी बिल्कुल जीरो प्रतिशत है, आप तो निश्चिंत रहिए, सब्जेक्टिव का तैयारी आपका बिल्कुल टेंशन ही नहीं लेना पड़ेगा, बिल्कुल मुफ्त में आपको इसका तैयारी किया जाएगा। तो सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउजर फीचर में, चाहे गूगल या क्रोम में, कहीं पे आकर के भी आपको टाइप करना है board exam study, board exam study, board लिख दिया, उसके बाद एग्जाम स्पेस देकर के एग्जाम लिखिए, उसके बाद स्टडी लिखिए, S T U D Y, study लिखने के बाद देखिए टाइप यहाँ आपको लिखाना है क्या, डॉट सी ओ एम कॉम, यानी Bihar board exam study, यानी sorry board exam study dot com आपको सर्च करना है। जैसे हम सर्च करेंगे तो आपके स्क्रीन पे कुछ आपको दिखता होगा, इस प्रकार का कुछ इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ लिखा हुआ है board exam study India number one fast and free online learning, तो आपको इसी में क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, राइट। तो देखिएगा आपके सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस आएगा। तो आप लोग देखिएगा यहाँ आर्ट्स कॉमर्स साइंस सभी के लिए है। आपको अगर मॉडल पेपर चाहिए तो मॉडल पेपर में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपका दिया हुआ है मॉडल पेपर दिया हुआ है। उसके बाद अगर आपको चाहिए सब्जेक्टिव में, तो देखिए सब्जेक्टिव का हम लोग का टेंशन है, तो सब्जेक्टिव वाले बच्चे निश्चिंत रहिए, आपका तैयारी हो जाएगा। Bihar board class twelfth subject मतलब ऑल सब्जेक्ट सब्जेक्टिव क्वेश्चन, तो आपको कोई भी सब्जेक्ट का हो, जो सब्जेक्ट आपको चूज़ करना है, चाहे पॉलिटिकल साइंस चूज़ करना है तो पॉलिटिकल साइंस में आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा ओपन कर लीजिएगा यहाँ से, ठीक है। इसको ओपन करने के बाद क्या क्या करना है आपको यहाँ नीचे आ जाना है, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखिएगा यहाँ आपका दिया हुआ है, यहाँ पहले आपका हिंदी का दिया हुआ है, उसके बाद फिर नीचे आ जाना है, उसके बाद इंग्लिश का दिया हुआ है, उसके बाद आपको देखना हिस्ट्री का दिया हुआ है। आप पॉलिटिकल साइंस का चाहिए तो नीचे आपका यहाँ पॉलिटिकल साइंस का है। तो पॉलिटिकल साइंस में कोई भी सब्जेक्ट का अगर देखिए पाँच पाँच सेट हर एक सब्जेक्ट का दिया हुआ है, कोई सा भी सब्जेक्ट का मतलब कोई सा भी सब्जेक्ट का जाकर के आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं लिंक में ही सब में। जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए आपका ये मॉडल सेट आ गया। तो ये है आपका सब्जेक्टिव। देखिए बिहार में बिहार को विशेष राज्य का दर्जा क्यों मिलना चाहिए, ये क्वेश्चन हो गया सब्जेक्टिव में, तो इसके बारे में दिया हुआ है। उसके बाद बिहार में संपूर्ण क्रांति का मूल्यांकन करें, ये भी इसके बारे में दिया हुआ सब्जेक्टिव में। यानी इसी तरह का आपको सारा उदारीकरण क्या है तो ये सारा आप यानी आसान तरीका से उतार सकते हैं। और ये सभी गैस क्वेश्चन है, वीवीआई है, सभी Vvi Questions है, आपको इधर उधर कहीं भटकने की जरूरत नहीं होगी, बिल्कुल आसान तरीका से आप यहाँ से तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए गाइस I hope आपको समझ में आ गया। तो चलिए गाइस यहीं तक आज के क्लास को एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।